तो भाई आज का हमारा वीडियो बहुत ही कमाल की Candlestick Pattern का होने वाला है। इस वीडियो के पहले मैं पांच वीडियो ऑलरेडी अपने चैनल पर दे चुका हूं, अगर उनको आपको देखना है तो जरूर देख लेना, क्योंकि मैंने एक Candlestick की पूरी सीरीज ही चलाई है और आज हमारी छठवीं क्लास है। इसमें मैं बहुत ही कमाल का Candlestick Pattern आपको बताने वाला हूँ। वीडियो बहुत ही कमाल की होने वाली है, इस वीडियो में एंड तक बने रहिए। आज की जो Candlestick है इसको कहते हैं द हरामी पैटर्न। एक जापानीज कैंडल है। अब आप सोचे इसका नाम क्या हुआ। जापान में जो प्रेग्नेंट लेडी है उसका ये नाम होता है हरामी, तो द हरामी पैटर्न है। अब इसकी जब आप डेफिनेशन पढ़ोगे और इसमें मैं आपको समझाऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसका नाम क्यों पड़ा। ठीक है, सो देखिए इसमें लिखा हुआ है कि the harami pattern pregnant in Japanese, और लिखा हुआ है the consider as a reversal as the continuously pattern and it consist of two candlestick. मतलब इस पैटर्न में हमको दो कैंडल बनेंगे। जो पहली कैंडल होगी उसको हम बोलते हैं मदर कैंडल, मतलब प्रेग्नेंट लेडी में एक मदर होती है, ओके, फिर उसका जो बेबी होता है तो उसी प्रकार से एक कैंडल भी फॉर्म होती है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है the first candle is the large candle, it is called the mother candle. Pattern कुछ इस प्रकार से बनेगा जिसमें आप देख सकते हो एक बहुत बड़ी कैंडल बनेगी, हम कहते हैं मदर कैंडल, एंड एक स्मॉल कैंडल बनेगी, इसको हम कहते हैं बेबी कैंडल। यहाँ पर कैंडल का कलर है बहुत ज्यादा मैटर करता है। जैसे मदर कैंडल हो गई, अगर एक कैंडल लाल है मतलब जो बड़ी बॉडी एक लाल कैंडल बनी और जो स्मॉल बॉडी की है वो ग्रीन कैंडल बनी, तो इसको कहेंगे हम बुलिश। मतलब बुलिश का मतलब आप जानते हो कि ये एक सपोर्ट पर बन रहा होगा ये वाला पैटर्न। तो जो यहाँ पर एक सेलर यहाँ पर आए होंगे एंड यहाँ पर एक यहाँ पर एक रेड कैंडल बनाई होगी। इसके बाद जहां पर इस कैंडल की क्लोजिंग हुई उधर ही इस कैंडल की ओपनिंग हुई, बिल्कुल भी बिक नहीं दी इसने अपने बॉटम पे एंड ऊपर की ओर गई। सो इस प्रकार से एक कैंडल फॉर्म होती है। तो देखिए इस कैंडल का दूसरा नाम है the inside bar. Market bullish हो तो जब बेरिश में कन्वर्ट होता है तो उसके लिए भी हमारा है हरामी पैटर्न, तो इसको बोलते हैं बेरिश इनसाइड बार। अब यहाँ पर जो मदर कैंडल बनेगी वो हमारी ग्रीन कैंडल बनेगी एंड स्मॉल बॉडी की जो बेबी कैंडल बनेगी रेड कैंडल बनेगी। मतलब यहाँ पर बायर थे बट इसके बाद जो रेजिस्टेंस पर ये कैंडल फॉर्म हुई, अब यहाँ पर सेलर भी एक्टिवेट हो, हो चुके हैं। अब यहाँ पर इसको मैं बता दूंगा कि ये चार्ट पर किस प्रकार से बनेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि नीचे एक सपोर्ट है एंड ऊपर एक रेजिस्टेंस है। ओके, सो इसी प्रकार से बना होगा ये। सपोर्ट पर जब एक कैंडल फॉर्म हुई तो जब मार्केट एक बेरिश मोमेंटम में था तो एक बहुत बड़ी मदर कैंडल बनी। इसके बाद एक स्मॉल बॉडी की हमारी बनी बेबी कैंडल और मार्केट अब कंटिन्यूअसली ऊपर की ओर चला गया। सपोर्ट पर ये पैटर्न बने तब आपको यहाँ पर कंफर्मेशन के लिए इन कैंडलों का यूज कर सकते हो। उसी प्रकार आप देख सकते हो यहाँ पर भी बेरिश इनसाइड बार कैंडल बनी हुई है। यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है, यहाँ पर आप देख सकते हो एक मदर कैंडल बनी, एक स्मॉल बॉडी की बेबी कैंडल बनी। अब मार्केट कंटिन्यूअसली बेरिश हो गया। सो इस प्रकार से हमारा जो द हरामी पैटर्न था इनसाइड बार कैंडल, ये आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं इसको लाइव मार्केट पर भी इसको दिखा दूंगा कि ये किस प्रकार से हमारे फॉर्म होते हैं। गोल्ड का चार्ट ओपन कर लिया है, आप निफ्टी, बैंक निफ्टी, फिन निफ्टी किसी पर भी यहाँ पे चेक कर सकते हो। ओके, सो जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने एक सपोर्ट को ड्रॉ किया था, जो प्रीवियस सपोर्ट था उसी को मैंने लिया। अब जब मार्केट यहाँ पर एक डाउन ट्रेंड पर आ रहा था, सो आप देख सकते हो यहाँ पर एक मदर कैंडल बनी और एक बेबी कैंडल बनी, सेम है जैसा मैंने आपको बताया था सेम। इसके बाद मार्केट थोड़ा उठा फिर आया, बट इसने इसकी क्लोजिंग नहीं दी थी। आप चाहते अगर यहाँ से अगर एंट्री लेते इस जगह से, मतलब जो बेबी कैंडल की आप एंड पर एंट्री लेते क्लोजिंग पे, तो स्टॉप लॉस अगर आप यहाँ तक का रखते तब भी आप स्टॉप लॉस नहीं हिट होता और आपका एक अच्छा खासा प्रॉफिट होता। बेरिश इनसाइड बार बनी कि एक मदर कैंडल है, इसके बाद इससे बहुत छोटा जस्ट यहाँ से जहाँ से इसकी क्लोजिंग है उधर ही से इसकी ओपनिंग है और एक छोटी सी कैंडल बनी। इसके बाद मार्केट कंटिन्यूअसली फॉल हो गया। इसने बाइंग भी दी, इसी कैंडल ने बाइंग दी कंफर्मेशन पर, और इसी कैंडल ने सेलिंग दी, और सेलिंग इतनी ज्यादा दी कि फिर देख सकते हो कि प्रीवियस जो सेलिंग आई थी छोटी मोटी कैंडल बन के, उनकी सेलिंग से ज्यादा इसने सेलिंग दी। अब आपको मैं बताऊं कि आपको कितने टाइम फ्रेम पर देखना है, तो आप देख सकते हो कि मैं इसको पांच मिनट के चार्ट पर देख रहा हूं। आप पांच मिनट पर इसको देखें या पंद्रह मिनट पर देखें, तो पांच मिनट आपके लिए बेस्ट है। पांच मिनट पर आप इसको देख सकते हो। ओके, सो आप देख सकते हो कि मैं इसको पांच मिनट पर देख रहा हूँ। I hope आपको समझ में आ गया होगा। और इससे पहले जो वीडियो थी उनको जाके जरूर देख लेना, बहुत ही कमाल की वो वीडियो। उसमें मैंने आपको बिल्कुल बेसिक बताया कि आपकी कैंडल की क्लोजिंग कहाँ से होती है, कहाँ से इसकी ओपनिंग होती है, कौन साइड होती है, कौन बैक होती है। क्योंकि आप जब मार्केट ट्रेड करते हो तो आपको कैंडल जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि पूरा चार्ट जो होता है कैंडल से ही फॉर्म होता है। कैसे पता चलेगा ये वीक कैंडल है, कैसे पता चलेगा ये स्ट्रॉन्ग कैंडल है, ये सब आपको इस प्लेलिस्ट की सभी वीडियो को देखकर ही पता चलेगा कि कौन सी स्ट्रॉन्ग कैंडल है एंड कौन सी हमारी बिग कैंडल है। तो गाइज आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाना और प्लेलिस्ट में जाके पिछली वीडियो को जरूर देख लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि मैं अगली जो वीडियो डालूं आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो।